हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Sanmay Prakash और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल Sarkari Job News। ये Rojgar samachar है मार्च 2024 के सेकेंड वीक का। एक लाख से ज़्यादा पदों पर सरकारी वैकेंसीज के अभी ऑप्शंस मौजूद हैं, तो ये बीस फॉर्म आपको ज़रूर देखने चाहिए। इसे मैंने केंद्र सरकार द्वारा जारी Employment News से तैयार किया है। राज्यों की भी तमाम वैकेंसीज इसमें शामिल की गई है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने सारे जो भी वैकेंसीज हैं उन सब का ऑफिशियल लिंक, अप्लाई का सब कुछ दिया है। तो शुरू करते हैं और पहली वैकेंसी देखने को मिल रही है एसएससी से। यहाँ पर 4187 पद हैं सीपीओ में, यानी दिल्ली पुलिस एंड सीएपीएफ यानी सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्सेस में। सब इंस्पेक्टर के पद हैं यानी एसआई। योग्यता चाहिए ग्रेजुएशन डिग्री, एज लिमिट है 20 से 25 साल, लास्ट डेट फॉर्म भरने के लिए 28 मार्च, अप्लाई फीस जीरो टू हंड्रेड रुपीज़ है और सैलरी आप देख रहे हैं, सैलरी जो है ना वो अच्छी खासी है। तो देश भर के युवा अप्लाई कर सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पूरा डिटेल है और इसे करंट अफेयर्स की तैयारी के लिए शानदार अवसर हैं, मौके हैं आपके लिए। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में App है Sarkari Job News का, उससे भी आप देख सकते हैं। अगली वैकेंसी लेते हैं और ये है इंडियन रेलवे से आरआरबी में, और ये 9110 पद है टेक्नीशियन ग्रेड 1 एंड 3 के लिए। योग्यता चाहिए टेंथ पास प्लस आईटीआई होना चाहिए या डिप्लोमा या graduation in science. Age limit है अठारह से छत्तीस साल। लास्ट डेट फॉर्म भरने के लिए 8 अप्रैल। अप्लाई फी ढाई सौ से पाँच सौ रुपये और सैलरी देख रहे हैं आप, मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। अगली वैकेंसी है ये सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया से, हालांकि ये अप्रेंटिसशिप के लिए है, 3000 पद हैं। तो ये जो क्लर्क की भर्ती होती है तो उस पर अब अप्रेंटिसशिप भी शुरू कर दिया है एक साल के लिए, ओके। और उसके बाद फिर स्थायी नौकरी के लिए फिर से अप्लाई वगैरह करना होता है। इसके लिए योग्यता चाहिए ग्रेजुएशन, एज लिमिट है आपका जन्म होना चाहिए 1/4/1996 से लेकर 31/3/2004 के बीच में। लास्ट डेट एक्सटेंड हुआ है, 27 मार्च हो गया अब। अप्लाई फी 400 टू 800 रुपीज़ है और सैलरी नहीं मिलेगी, स्टाइपेंड्री मिलेगी, स्टाइपेंड्री तो वो पंद्रह हज़ार रुपये पर मंथ होगा। मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं देश भर के। अगली वैकेंसी है Bihar state power holding company limited में। यहाँ पर 2610 पद हैं। Junior accounts clerk, correspondence clerk, store assistant, technician and others. योग्यता चाहिए आईटीआई या डिप्लोमा या ग्रेजुएशन या बीई या बीटेक। एज लिमिट है पुरुषों के लिए 18 से 37 साल और महिलाओं के लिए 18 से 40 साल, प्लस एज लिमिट में कुछ छूट भी मिलती है। अप्लाई का डेट है 1 अप्रैल से 30 अप्रैल तक। अप्लाई फ़ी आप देख रहे हैं 1500 तक है अप्लाई फ़ी और सैलरी ठीक ठाक ही है। मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं, महिला पुरुष दोनों। तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया हुआ है। अगली वैकेंसी है लोकल सेल्फ गवर्नमेंट डिपार्टमेंट, यानी जो नगर निगम वगैरह होते हैं, नगर निकाय होते हैं, उन सब के लिए ये चौबीस हज़ार सात सौ संतानवे यानी twenty four thousand seven hundred ninety seven पद हैं सफाई कर्मचारी के लिए। लेकिन इसमें सिर्फ और सिर्फ राजस्थान के लोग ही अप्लाई कर पाएंगे।
योग्यता है कि एक साल का अनुभव होना चाहिए सफाई कर्मचारी के काम का। एज लिमिट है 18 से 40 साल। लास्ट डेट फॉर्म भरने के लिए 24 मार्च, ठीक है। और फी आप देख रहे हैं तो मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन केवल राजस्थान के लोग ही। अगली वैकेंसी है बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन और यहाँ पर 40,247 पद हैं, चालीस हज़ार दो सौ सैंतालीस हेड टीचर के लिए एजुकेशन डिपार्टमेंट में। और इसके लिए योग्यता होनी चाहिए government primary teacher with 8 year experience मांगा गया है, ठीक है। एज लिमिट है मैक्सिमम 58 ईयर्स। अप्लाई का लास्ट डेट है 2 अप्रैल। फी आप देख रहे हैं 200 से साढ़े सात सौ रुपये और सैलरी ये रही, प्लस भत्ते वगैरह भी मिलते हैं शानदार। तो मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं, ऑनलाइन फॉर्म है, ऑनलाइन फॉर्म भरा जाएगा। अगली वैकेंसी भी बिहार में ही है, बीपीएससी की ओर से, लेकिन ये 6061 पद हैं head teacher ST welfare department में चाहिए इनको और केवल बिहार के लोग ही अप्लाई कर पाएंगे। योग्यता होनी चाहिए पीएचडी डिग्री विद बीएड या बीए एड या BSc BEd plus TET pass होना चाहिए। और एज लिमिट में आप देख रहे हैं योग्यता पुरुषों के लिए 31 से 37 साल और महिलाओं के लिए 31 से 50 साल। लास्ट डेट फॉर्म भरने के लिए 2 अप्रैल। फी आप देख रहे हैं और सैलरी ये प्लस भत्ते भी मिलेंगे, लेकिन केवल बिहार के लोग ही अप्लाई कर पाएंगे। अगली वैकेंसी है यूपी ट्रिपल एस सी से, यहाँ पर 2847 पद हैं जूनियर इंजीनियर जेई सिविल के लिए। योग्यता चाहिए UP triple S C PT का स्कोर कार्ड होना चाहिए 2023 का, plus diploma in civil engineering होना चाहिए। एज लिमिट है 18 से 40 साल। लास्ट डेट फॉर्म भरने के लिए 7 जून। अप्लाई फी पच्चीस रुपये सभी कैंडिडेट्स के लिए और सैलरी ये रही। मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर पाएंगे, ऑनलाइन फॉर्म भरा जाएगा। अगली वैकेंसी है Himachal Pradesh state cooperative bank limited में, यहाँ पर 232 पद हैं जूनियर क्लर्क्स के लिए, मतलब ये पद है। योग्यता चाहिए ट्वेल्थ पास या ग्रेजुएशन डिग्री। एज लिमिट है 18 से 45 साल। लास्ट डेट है 31 मार्च। अप्लाई फी 800 से 1000 रुपये है, ठीक है। तो मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है। अगली वैकेंसी है राजस्थान में, ये राजस्थान स्टाफ सिलेक्शन बोर्ड, यहाँ पर 679 पद हैं जूनियर इंस्ट्रक्टर के लिए। योग्यता चाहिए डिप्लोमा या बीएड या बीटेक या बीई डिग्री या एमबीए या बीबीए। एज लिमिट है 21 से 40 साल, ठीक है। लास्ट डेट फॉर्म भरने के लिए 5 अप्रैल। अप्लाई फी 400 टू 600 रुपीज़ है, तो देश भर के युवा अप्लाई कर पाएंगे, ऑनलाइन फॉर्म भरा जाएगा। अगली वैकेंसी भी राजस्थान से ही है, यहाँ पर 181 पद हैं असिस्टेंट प्रोसिक्यूशन ऑफिसर।
योग्यता चाहिए degree in law, age limit है 21 से 40 साल। लास्ट डेट फॉर्म भरने के लिए 12 अप्रैल, फी 400 से 600 रुपये है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगली वैकेंसी लेते हैं। उससे पहले इन्फॉर्म कर दूं कि तमाम एग्जामिनेशन की तैयारी के लिए जो भी आपने देखा उन सब की तैयारी के लिए शानदार मेंबरशिप प्लान है। चाहे कोई भी एग्जामिनेशन हो, सभी के लिए यहाँ मेंबरशिप प्लान है। दो तरह के मेंबरशिप प्लान है, एक बेसिक मेंबरशिप और एक I S P C S membership. तो बेसिक में तमाम एग्जामिनेशन जो रेलवे हो, एसएससी हो, राज्यों के एसएससी हैं, इन सब के टीचर, पुलिस, इन सब की तैयारी हो जाती है करंट अफेयर्स की। इसमें पीडीएफ, वीडियो, मॉक टेस्ट मिलता है, साथ में टेस्ट सीरीज भी मिलता है और पिछले सालों के भी आपको पीडीएफ और वीडियो, मॉक टेस्ट ये सब मिल जाएंगे। तो ये करंट अफेयर्स की तैयारी शानदार हो सकती है इस मेंबरशिप प्लान के ज़रिए। छूट भी चल रही है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप चेक कर लेना। Sarkari Job News का जो App है वो काफ़ी फास्ट है, हो चुका है, तो देखिएगा ज़रूर, डाउनलोड कीजिएगा Sarkari Job News का App. युवाओं को इंतज़ार था आरपीएफ में वैकेंसी के लिए, तो आ चुका है। 4660 पद हैं, कम ही पद है, लेकिन जो भी है देख रहे हैं आप, कांस्टेबल और सब इंस्पेक्टर के लिए। योग्यता चाहिए टेंथ पास या ग्रेजुएशन, एज लिमिट है 18 से 28 साल, अप्लाई का डेट है 15 अप्रैल से 14 मई 2024 तक। फी ढाई सौ से पाँच सौ रुपये है और सैलरी आप देख रहे हैं अच्छी खासी है। मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं देश भर के युवा। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चेक कर लेना, लिंक इसका है। और इस एग्जामिनेशन के करंट अफेयर्स की तैयारी के लिए आप Sarkari Job News का App डाउनलोड कर सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। अगली वैकेंसी है यूपीएससी से। यूपीएससी में 323 वैकेंसीज आई हैं, मतलब अलग-अलग डिपार्टमेंट के लिए। तो ये है पर्सनल असिस्टेंट के लिए। योग्यता चाहिए ग्रेजुएशन, एज लिमिट है 30 साल, लास्ट डेट फॉर्म के लिए 27 मार्च, apply fees zero to hundred rupees है और लेवल 7 की सैलरी मिलेगी। मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डिटेल दिया हुआ है। अगली वैकेंसी है पंजाब पुलिस में, यहाँ पर 1746 पद हैं, कांस्टेबल पद। योग्यता चाहिए ट्वेल्थ पास, एज लिमिट है 18 से 28 साल, अप्लाई का लास्ट डेट है 4 अप्रैल। फी आप देख रहे हैं, सैलरी ठीक ही ठाक है, प्लस इसमें भत्ते वगैरह मिलते हैं। तो मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं देश भर के। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हैं आप। अगली वैकेंसी है यूनिवर्सिटी ऑफ इलाहाबाद, यहाँ पर 343 पद हैं। Driver, MTS, housekeeper, junior office assistant, DEO, nursing officer, male, help desk clerk and others. योग्यता चाहिए टेंथ पास या ट्वेल्थ या आईटीआई या डिप्लोमा या ग्रेजुएशन या पीजी डिग्री। एज लिमिट है maximum 55 years, last date form भरने के लिए 1 अप्रैल और फी आप देख रहे हैं लेवल 1 टू 14 की सैलरी मिलेगी। अगली वैकेंसी है हाई कोर्ट ऑफ झारखंड, ये रांची में 648 पद हैं, टाइपिस्ट, कॉपिस्ट, ढेर सारे और भी पद हैं स्टेनोग्राफर के। योग्यता चाहिए ग्रेजुएशन, एज लिमिट है 21 से 35 साल, अप्लाई का लास्ट डेट है 31 मार्च। फी एक सौ पच्चीस रुपये से लेकर पाँच रुपये के बीच में है और सैलरी आप देख रहे हैं अच्छी खासी सैलरी देखने को मिली है। तो मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं देश भर के।
अगली वैकेंसी भी हाई कोर्ट ऑफ झारखंड से है। यहाँ पर पचपन पद हैं असिस्टेंट यानी सहायक के लिए। योग्यता चाहिए ग्रेजुएशन, एज लिमिट है इक्कीस से पैंतीस साल, लास्ट डेट फॉर्म भरने के लिए बाईस मार्च। तो दोस्तों ये था रोजगार समाचार। हम लोग हर सप्ताह रविवार की शाम को, देर शाम को करीब आठ बजे के आसपास ये वीडियो लेकर आते हैं रोजगार समाचार का, तो अगली बार भी देखना मत भूलना। और हाँ, डेली का जो करंट अफेयर्स है आपके एग्जामिनेशन के लिए वो इस चैनल पर आता है, देखिएगा ज़रूर।